साथियों, देश के एग्रिकल्चर सेक्टर की उस सेक्टर को मजबूत करने के लिए बीते वर्षों में भारत में तेजी से काम किये गए हैं। आज भारत का एग्रिकल्चर सेक्टर पहले से कहीं अधिक वाइब्रण हुआ है। असल खरीदने बेचने का भी विकल्प दिया है। इन सारे प्रयासों का लक्ष यही है कि किसानों की आए बड़े, देश का किसान समर्द हो, जब देश का किसान समर्द होगा, तो देश भी समर्द होगा। आपको मैं एक और उधान देता हूँ, कि क्रिसिक छेत्र को पहले कैसे हंडल किया जा रहा था। सात्यों हमारे देश में पहले इथेनौल तक को प्रात्विक्ता देकर इंपोर्ट किया जाता था। जबकि खेतों में गन्ना किसान परेशान रहता था कि उसका गन्ना बिक नहीं रहा, या उसके गन्ना किसानों का हजारो करोड रुपय का बकाया भी समय पर मिलता नहीं था। हमने इस स्थिति को बदला, हमने देश में ही इथे नौल के उत्पादन को बढ़ावा दिया। पहले चीनी बनती थी, गुर बनता था। कभी चीनी के दाम गिर जाते थे, तो किसान को पैसे नहीं मिलते थे। कभी चीनी के दाम बढ़ जाते थे, तो कंज्यूमर को तकलिफ होती थी। यानि कोई व्यवस्था ऐसी चलनी ही नहीं सकती। और दूसरी तरफ हम हमारे कार, स्कूटर चलाने के लिए विदेशों से पैट्रोल लाते थे। अब अगर ये काम इथनॉल भी कर सकता था। अब देश में पैट्रोल में 10 प्रतिशत तक इथनॉल की ब्लैंडिंग करने की तरफ बढ़ रहा है। सोचिए, इससे कितना बड़ा बडलावाने वाला है। इससे गन्ना किसोनों की आमनी तो बढ़ेगी, रोजगार के भी नए आउसर मिलेंगे। साथियों, आज जब मैं उद्योग जगत के वरिष्ट लोगों के बीच हूँ, तो इस बात को भी खुल कर कहूँगा, कि जितना हमारे देश में एगरी कल्चर पर प्राइवेट सेक्टर द्वारा निवेश किया जाना चाहिए था, दुर्भाग्य से उतना नहीं हुआ। प्राइवेट सेक्टर के सपोर्ट के सप्लाई चेन बहुत सिमित दायरे में काम करती रही है, फर्टिलाइजर की किलत होते आपने भी देखा है, इसका कितना इंपोर्ट भारत करता है, आप भी जानते हैं, एगरी कल्चर सेक्टर के ऐसी कितनी चुनोतियों के समाधान के लिए केंद्र सरकान निरंतर काम कर रही है, लेकिन इसमें आपके इंट्रेस्ट और आपके इंवेस्टमेंट दोनों की आवशक्ता है, मैं मानता हूं कि अगरी कल्चर से जूरी कई कम्पनिया अच्छा काम कर रही है, लेकिन सर्फ उतना ही काफी नहीं है, फसले उगाने वाले किसानों को, फल सबजियां उगाने वाले किसानों को, जीतना आधुनिक टेक्नोलोजी का, आधुनिक व्यापार और द्योग के तोर तरीक का, जीतना सपोर्ट मिलेगा, उनकी जरुनतों को देखते हुए, जीतना हम इन्वेस्ट करेंगे, उतना ही हमारे देश के किसान का फसलों का नुक्सान कम होगा उतनी ही उनकी आए बढ़ेगी कि आज ग्रामिन छेत्र में एग्रो बेज इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ा स्कॉप है पहले की नीतिया जो भी रही हो लेकिन आज की पॉलिसी ग्रामिन कुषी आधारीत अर्थे बवस्ता विक्सित करने के लिए बहुत अनुकूल है नीती से और नियत से सरकार पुरी तरह किसानों का हित करने के लिए प्रतिविद्ध है